हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे BANK OF BARODA पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में कंटिन्यू गिरावट आपको देखने को मिल रही है और आज भी काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। ये गिरावट कहाँ तक हमें देखने को मिलेगी, क्या कुछ इसके अपडेट निकल के हमारे सामने आ रही है और क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहने वाले, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि आज आपने देखा कि पूरी मार्केट ही आपको क्रैश होती हुई नजर आई है और खासकर बैंकिंग सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर में इतनी गिरावट क्यों आपको देखने को मिली है, सेम वही रीज़न इसके गिरावट का भी है। यहाँ पे बात करते हैं, सबसे पहला तो एफ एंड ओ के जो सेगमेंट है उस पर से भी अब सख्त रूल अपना रही है, सख्ती दिखा रही है, क्योंकि जो रिटेलर निवेशक हैं वो एफ एंड ओ में बहुत ज़्यादा लॉस कर रहे हैं। क्योंकि क्या होता है, या तो हीरो या फिर जीरो के चक्कर में ये एक सट्टेबाजी की तरह काम हो रहा है, जिसपे कि SEBI अब सख्ती से कुछ एक्शन लेने वाली है। उसके बाद है कि भाई जो ब्याज दरों में कटौती करनी है ना, वो अभी फिक्स नहीं है, क्योंकि जो फेडरल रिजर्व के चेयरमैन हैं जो जोरम, जोरम पोल कुछ है, वो इस बार ये कह रहे हैं कि भाई जब तक भरोसा नहीं हो जाता कि महंगाई 2% की ओर जा रही है, तब तक भाई ब्याज दरों में कटौती करना बिल्कुल भी सही नहीं है। अपने भाई एक सख्ती की तरह कहते हैं ना, ऐसे कहा। इस अपडेट को मार्केट ने एक नेगेटिव वे में लिया कि भाई अभी दरों में कटौती नहीं होगी। अगर भी दरों में कटौती होती ना, बैंकिंग सेक्टर में तेजी भी आपको देखने को मिल जाएगी। अगर कुछ ऐसी अपडेट आएगी तो वो मैं आपके साथ जरूर से शेयर करूँगी। उसके बाद सेकंड है कि भी जो आरबीआई है ना, उसने जो बैंक हैं और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट हैं उनके चीफ और जो ऑडिटर्स हैं उनके साथ बैठ के मीटिंग की थी। अब मीटिंग में क्या आउटपुट आया कि लाखों ऐसे अकाउंट हैं जो कि फर्जी काम कर रहे हैं, जो कि टेंशन की चीज़ है, उसको लेके भी आरबीआई अब कुछ सख्त रूल अपना सकता है। तो ये कुछ अपडेट थी जिसकी वजह से भाई मार्केट में और जो बैंकिंग सेक्टर हैं खासकर उनमें आपको गिरावट देखने को मिली। रीजन इनका भी यही निकल के सामने आ रहा है। वैसे पहले से स्टॉक डाउन ट्रेंड में चला हुआ था और वैसे लॉन्ग टर्म के व्यू से देखें तो भाई ये एक रेक्टेंगल फॉर्म में ट्रेड कर रहा है। अब ये रेक्टेंगल जो पैटर्न बन रहा है, अब कैसा इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे हमारा सपोर्ट है जो कि है 250 का। अगर इसका ब्रेकडाउन कर दिया ना तो जितना ये हमारे रेक्टेंगल का ये एरिया है उतना ही डाउन साइड ये स्टॉक जाता हुआ नजर आ सकता है। यहाँ पे पॉसिबिलिटी तो है कि भाई सपोर्ट ले, लेकिन सपोर्ट कब लेगी, जब क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे आएंगे, बजट आने वाला 23 को, बजट में कुछ अच्छी अनाउंसमेंट हो गई तो, और साथ ही में कुछ ब्याज दर में अगर कटौती की जाती है तो भाई पॉजिटिव माहौल आपको देखने को मिलेगा। ये कुछ पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखने हैं। इन सभी पॉइंटों के लिए, इन सभी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। यहाँ पे सपोर्ट ले सकता है स्टॉक जो कि है फिफ्टी का। अगर इससे यहाँ से रिकवरी दिखाता है तो अच्छी बात है, फिर सेकंड सपोर्ट रहेगा यहाँ पे 238 का, ठीक है। इसका ब्रेकडाउन नहीं करना चाहिए, अदरवाइज काफ़ी गिरावट आपको स्टॉक में देखने को मिल सकती है। ऊपर के लेवल की बात करें कि भाई अप ट्रेंड में स्टॉक कब आएगा, जब ये हमारी इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देगा तब स्टॉक अप ट्रेंड में चल पड़ेगा और ऊपर के लेवल हमें दिखाएगा, टारगेट रहेगा 285 का, ठीक है। ये चीज़ें थी जो मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं। होप करती हूँ कुछ ना कुछ आपको हेल्प ज़रूर मिली होगी। और फ्रेंड्स एक comment करना कि आपने कितने प्राइस पे कितनी क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखी या फिर आपने एवेंडो में अपनी पोजीशन बना रखी है, ये भी comment करके ज़रूर बताना। और मैं आपको बता दूं इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।